नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel learning connection पर, जिसमें हम punjabi bhasha बिल्कुल ही बेसिक लेवल से पढ़ना और लिखना सीख रहे हैं। आज के वीडियो में हम सीखेंगे ਸਿਹਾਰੀ ਦੀ ਮਾਤਰਾ वाले शब्द, यानी कि छोटी ई की मात्रा वाले शब्द। छोटी ई की मात्रा और ਸਿਹਾਰੀ की मात्रा बिल्कुल ही एक जैसी होती है, लेकिन हम punjabi bhasha सीख रहे हैं तो हमें पंजाबी में उस शब्द को, हिंदी में शब्द को पंजाबी में कैसे बोलते हैं उसकी पहचान करनी पड़ेगी और फिर उसको लिखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि हम बहुत ही आसान से दिन हिंदी में लिखते हैं दिन, तो पंजाबी में लिखेंगे दद्दा, दद्दे नु सिहारी नन्ना, दिन। ऐसे खिल, खक्खा, खक्खे नु सिहारी लल्ला, खिल। ऐसे किरण, हिरन। ये तो बहुत ही आसान था, बिल्कुल सेम सेम। इसी तरह से जैसे लिखना हो नहर, हिंदी में होता है नहर, अब पंजाबी में इसको नहर ना बोलते, पंजाबी में वर्ड होता है नहर, लेकिन नहर नहीं बोलते हम। पंजाबी जो है नन्ना, नन्ना हाहे नु सिहारी राड़, हाहे नु सिहारी रारा, नहर। इसको पढ़ेंगे नहर, हिंदी में नहर होता है, नहर नहर, इस पंजाबी च नहर। शहर हिंदी में होता है शहर, पंजाबी च सस्सा से पर बिंदी हाहा राड़ा, शहर। काफी छोटा लिख दिया, थोड़ा बड़ा लिखते। सस्सा पैर बिंदी श बोले हाहे नु सिहारी रारा, शहर। ऐसे लिखना है पहल, ये पंजाबी में होगा पहल। ऐसे लिखना हो जैसे अभिमान, मेहमान, हिंदी में होता है मेहमान, पंजाबी च मेहमान। तो इस शब्दों को याद रखना है, पंजाबी में मेहमान नहीं तो मेहमान होता है। इस तरह से हमें punjabi bhasha में उस वर्ड को क्या बोलते हैं हमें मालूम होना चाहिए। इस तरह से हमें लिखना, किसी का सत्कार करना, आदर सत्कार बोलते हैं, तो हम हिंदी में लिखेंगे सत्कार और पंजाबी में लिखेंगे सत्कार, सत्कार। तो ध्यान रखना है कि जो छोटी ई की आवाज़ होती है, साउंड जो होती है, ये वाउल्स होते हैं, इनमें हिंदी में बोलेंगे हम स्वर व्यंजन। स्वर होते हैं जो ई की जितने भी अ आ ई मात्राएं होती है स्वर के बेस पे होती है। तो छोटी ई की मात्रा बहुत ही हल्की ई की आवाज आती है, वहां पे यूज होता है। जैसे बोल रहा नहर, नहीर नहीं होगा ये, नहर, शहर, पहल, मेहमान, सत्कार, इस तरह लिख सकते हैं। और भी शब्द हम लिख सकते हैं। कुछ शब्द मैं आपको यहाँ पे लिख के दूंगी जिसको आप पंजाबी में ट्रांसलेट करके आप मुझे उसकी स्क्रीनशॉट कमेंट बॉक्स में भेजेंगे, या फिर Instagram या Telegram पे भी मुझे उसको शेयर कर सकते हैं अपने डाउट्स वगैरह। ये होमवर्क आप लोगों के लिए है जिसको आपने पंजाबी में ट्रांसलेट करके मुझे स्क्रीनशॉट, इसका फोटो या स्क्रीनशॉट मुझे भेजना है। I hope आप सब इसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं और पिछले वीडियोस की भी आपने प्रैक्टिस अच्छे से की होगी। आपको ये वीडियोस पसंद आ रहे हो तो इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए। साथ ही ये वीडियो उन लोगों को जरूर शेयर कीजिए जो हिंदी तो आती है लेकिन punjabi bhasha वो सीखना चाहते हैं, पढ़ना लिखना। तो इसी के साथ मैं विदा लेती हूँ। अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।